हेलो, गुड मॉर्निंग स्टुडेंट, लास्ट वीडियो में हमने चैप्टर नमबर फोर को रीड किया था, अब हम इसके पॉस्चेन एंसर को करेंगे, चलिए बुच्चों, स्टार्ट करते हैं पॉस्चेन एंसर पॉस्चेन नमबर वन भगवान ब्रम्हा का मंदिर कहां पर इस्टित है? ब्रम्हा का मंदिर अजमेर के पॉस्चर में स्थित है Q2. How many camels are sold and bought in the camel pair of पॉस्चर? पॉस्चर के उंट मेले में कितने उंटे, बेचे तथा खरीदे जाते हैं? Q2. Over 25,000 camels are sold and bought in the camel pair of पॉस्चर पॉस्चर के उंट मेले में 25,000 से अधिक उंटों को बेचा तथा खरीदा जाता है Q3. Where is the गंगोर पेर और वन गंगोर मेले का आयूजन कहां किया जाता है Q4. Why do people visit the पॉस्चर ले? Q4. लोग पॉस्चर जील का ब्रह्मन क्यों करते हैं? People visit the पॉस्चर लेक to take a holy deed in it लोग पॉस्चर जील का ब्रह्मन उसमें एक पवित्र डुब की लगाने के लिए करते हैं Q5. Write down what पॉस्चर is famous for लिखे की पॉस्चर किसके लिए प्रसिध है? Q5. पॉस्चर is famous for the camel बचों यहां पर फेयर है ठीक है? आपर यहां यार फेयर पॉस्चर लेक and the temple of Lord Brahma पॉस्चर उंट मेले पॉस्चर जील तथा बगवान ब्रह्मन के मंदिर के लिए प्रसिध है Q6. Which is the world's largest fair? संसार का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? The camel fair of पॉस्चर अजमेर आगे बचों इस लिखा हुआ है ठीक है? Is the world's largest camel fair पॉस्चर अजमेर का उंट मेला संसार का सबसे बड़ा उंट मेला है तो यह होगी बच्चों आपकी question answer अब आपको इनको fair notebook में सुन्दर सुन्दर रायतिंग में आपको इनको लिखना है तथा इनको learn भी करना है ठीक है बच्चो? Thank you